Welcome students, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है my YouTube channel maths study with Sunil sir. ठीक है, कुछ नहीं ठीक है, समझ में नहीं आ रहा है Square Root कैसे निकालें, तो ठीक कैसे है, क्लियर है। मैं आपको हेल्प करता हूं Square Root निकालने में। एक्सरसाइज आपकी थर्ड बी है और सभी स्टूडेंट्स भी समझ लें जो उनको ये एक्सरसाइज नहीं है जिनके पास, वो भी क्लियर कर लें। अगर आपको Square Root निकालना है तो उसके लिए आपको पहले ये क्लियर होना चाहिए कि Square Root किस नंबर का निकालेंगे और कितनी डिजिट का आंसर आएगा। जैसे यहाँ पे कितनी डिजिट हैं बताइए, 1 2 3 4 डिजिट हैं, यानी जो Square Root आप निकालोगे उसमें 2 डिजिट्स होंगी, because आपको पेयरिंग वैसे ही करनी है। नेक्स्ट, ये मैं आपको प्रीवियस चैप्टर वीडियो में बता चुका हूं कि Square Root कैसे फाइंड करते हैं, तो इसका आप प्रीवियस वीडियो में देख लीजिएगा। This digit is also previous video में चेक करना। ये सोल्यूशन मैंने दे दिया है आपको थर्ड क्वेश्चन का भी। Now I can find the square root with long division method number this, तो 9801। तो जरा आप लोग मुझे बताइए, बहुत सिंपल है, इसका आंसर कितनी डिजिट में आएगा? करेक्ट, 2 डिजिट में, because 2 पेयर बन रहे हैं और 3 पेयर बनते 3 डिजिट में आंसर आता। नाउ 98, मैंने क्या बताया था लास्ट वीडियो में कि आपको स्क्वायर लर्न होने चाहिए, तो 98 का स्क्वायर किसके नियर अबाउट, 98 से लेस ऐसा कौन सा नंबर है जिसका Square Root अवेलेबल है, यानी जो परफेक्ट स्क्वायर है। जैसे 90 क्या परफेक्ट स्क्वायर है? नो। 88 नो। 87 नो। 81 यस, 81 परफेक्ट स्क्वायर है, यानी कि 81 होता है 9 के स्क्वायर से। Therefore we should to multiply 9 9 जा 81। गुड, वेरी गुड विपुल। प्लस करिए 18 एंड 8 1 7 9 1 0 1, पेयरिंग कॉपी करिए। Now what I take in the next part, अब मैं क्या करूंगा, यहां पे 2 डिजिट हैं, यहां पे भी 2 डिजिट हैं, और ये दिस वन कैसे मल्टीप्लाई करें बेटा, क्या करूं मैं अब? तो सिंपली आपको मैंने बताया था कि जब कभी कोई नंबर होता है तो आप उसको उससे डिवाइड करिए, लेकिन यहाँ 18 की टेबल में तो 17 आता ही नहीं है, 17 इज लेस देन 18, तो why not you take 3 digits? Yes, आप 3 डिजिट्स ले सकते हैं क्योंकि डिवाइड करना है ना आपको। तो अब 18 की टेबल थिंक करिए कि 170, एक्यूरेसी नहीं चाहिए, बस टेबल लर्न करिए। तो 18 टेन जा कितना होता है 180, देखिए लार्जर नंबर हो गया। और 18 नाइन जा कितना होता है जल्दी बोलो, 162। तो 162 स्मॉल है ना 170 से, सिंपली आप नियर अबाउट कोई भी नंबर ले सकते हो, उससे क्लियर कर सकते हैं। तो 18 नाइन जा दिस वन। नाउ 9 यहाँ पे आप 1 8 नाइन लिखिए और यही काम रफ में करिए। One eight nine into nine multiply करिए, नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन एट ज़ा नाइन, नाइन ज़ा एट्टी वन, नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू। यस, आप मल्टीप्लाई कर लोगे, मुझे पता है। वन सेवन जीरो वन और यहाँ पे नाइन प्लस कर दीजिए, माइनस करिए जीरो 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 जीरो, आपका आंसर आ गया ninety nine. Your answer is ninety nine. Clear? And how can we solve the decimal part? चलिए मैं फिर से इसको रिपीट करता हूं। Forty five fifty six point two five. कोई बताएगा मुझे इसमें कितनी डिजिट का आंसर आएगा? Yes, one pair, two pair, three digit का, और ये थ्री पेयर। तो दो डिजिट आएंगे जिसमें डेसिमल के पहले और एक डिजिट आएगा डेसिमल के बाद, वो मैं चेक करता हूं। तो फोर्टी फाइव किस Square Root के परफेक्ट नंबर के पास आता है? यस, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, माइनस कर दीजिए, सिक्स यहां ऐड करेंगे, twelve, this is nine five six. फिर प्रॉब्लम, अब ट्वेल्व की टेबल नहीं आ रही मुझे, नाइन फाइव सिक्स दिया हुआ है, तो ट्वेल्व एट जा नाइन्टी सिक्स, ट्वेल्व सेवन जा एट्टी फोर, तो eighty four is less than ninety five, therefore we write here seven, write here seven, now write here seven. Line draw करिए, यहां का नंबर तो मिसिंग है, तो कैसे लिखेंगे? वन ट्वेंटी सेवन को सेवन से मल्टीप्लाई करिए, because square कर रहे हैं तो मल्टीप्लाई करिए। सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, सेवन टू जा फोर्टीन, फिफ्टीन सिक्सटीन एटीन, सेवन वन जा सेवन और एक eight, eight eight nine, sixteen nine seven, fourteen eight six. Now this pair comes here twenty five. ये डेसिमल का पार्ट है, क्लियर करिए, this is the part of decimal, तो यहाँ पे भी डेसिमल आपने लगा दिया। वन ऐड करिए, फोर थ्री, यहाँ पे अब क्या प्लेस आएगी? लास्ट में फाइव है, आंख बंद करके फाइव कर दीजिए। यस, अब वन थर्टी फोर फाइव को Square है तो फाइव से ही इंटू करोगे, सिक्स सेवन टू फाइव आ जाएगा, बहुत इजी हो जाएगा। Six seven two five subtract कर दीजिए, zero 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 zero. Your required answer मैं यहां लिख देता हूं, आंसर आ रहा है sixty seven point five. Clear? इस तरह आपको करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं हम लोग आपके बुक का, दिया हुआ है nine two seven three six nine. Clear? तो मैं लिख लेता हूं nine two seven three six nine. हमें पेयरिंग करनी पड़ेगी, बिल्कुल, one pair, two pair and three pair, because the answer comes three digit answer. चलिए थिंक करिए, Square याद है, 81 आसपास आता है, तो नाइन नाइन ज़ा सेम मेथड है, 81 9 ऐड करिए, यस 18। प्रॉब्लम बेटा यहाँ पे आती है कौन सा नंबर लिखा जाए, क्योंकि आप सब्ट्रैक्ट कर लोगे, सब्ट्रैक्ट कर लोगे, ये पेयर भी कर लोगे। मैं फिर आप लोगों की प्रॉब्लम को फोकस कर रहा हूं, इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए ही मैं ये वीडियो थोड़ा सा लेंदी बना रहा हूं। 18 है, यहाँ पे कौन सा नंबर लिखें सर कि इसके आप, तो आपका जो मेन फोकस होता है वो ये होता है कि आप जो भी नंबर यहाँ पे लिखोगे उसको उसी डिजिट से मल्टीप्लाई करना है। सपोज करो आपने 18 लिखा और 18 को मान लीजिए आप 3 लिख देते हो, तो इसको 3 से भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो नाइन एटीन थ्री ज़ा फिफ्टी फोर। क्या 549 इससे जस्ट लेस है? बहुत नियर अबाउट लेस आना चाहिए, नहीं, बहुत ज्यादा डिफरेंस है, तो 187 कर देता हूं सपोज, तो 7 से मल्टीप्लाई कर लो, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, सेवन एट ज़ा fifty six, sixty six, seven one ज़ा सेवन, सिक्स थर्टीन। ये देखिए 1309, ये ग्रेटर आ रहा है। तो अब प्रॉब्लम हो रही है क्या सर हम दिन भर मल्टीप्लाई ही करते रहेंगे डिजिट्स को? तो इसके लिए एक बहुत सिंपल सा मेथड है। आप क्या करिए, इधर 1 डिजिट है, 2 डिजिट इधर है, तो 2 डिजिट इधर ले लो। यानी कि अगर आपको ऐसे करना है, चेक करना है कि सर यहाँ पे कौन सा डिजिट आएगा, तो उसके लिए आप क्या करो, 18 की टेबल ऐसी रीड आउट करो कि 11 आ जाए, बट 11 तो बहुत स्मॉल है, तो इसको 117 कर लो। अब 18 की टेबल ऐसी रीड आउट करिए कि 117 के लेस कोई नंबर आए उसके नियर अबाउट, तो 18 वन ज़ा 18, यस रीड करिए, 18 सिक्स ज़ा, जल्दी बताइए, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, सिक्स वन ज़ा सिक्स एंड फोर टेन, वन जीरो एट। देखिए 108 एंड 108 क्लियर है। तो आप इसको यहाँ पे 6 राइट डाउन करिए और 6 से मल्टीप्लाई करिए, ये रफ है इसलिए कर रहा हूं। तो 186 जो कि स्क्वायर है इसलिए 6 से मल्टीप्लाई करूंगा तो आंसर क्या आएगा, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, सिक्स एट ज़ा forty eight plus into three fifty one, five, six one ज़ा सिक्स और फाइव इलेवन, इलेवन हंड्रेड सिक्सटीन इससे जस्ट लेस है। तो आप लिख लीजिए यहाँ पे 6, दिस प्लेस पे 6, 6, 9, 1116, क्लियर। सब्ट्रैक्ट करिए, 13 में 6 7, 6 में 1 5, 0 0, नाउ पेयर कॉपी करो 6 9, because 1 2 and 9. ये एक परफेक्ट स्क्वायर है, आपको पता है। तो आप देखिए 9 आ रहा है लास्ट में, 9 का मतलब है 3 से जाना, और नहीं अगर ऐसे क्लियर है तो आप इसकी 2 डिजिट ले लीजिए, 3 डिजिट लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसकी 2 डिजिट ले लीजिए। 19 की टेबल रीड आउट करिए कि 57 आ जाए, तो 19 थ्री ज़ा 57, तो मैं लिखूँगा 192 इंटू 3 गिव्स अस, 3 से मल्टीप्लाई करो, स्क्वायर नंबर है इसलिए रिपीट करना पड़ता है, 657। अरे 3 यहाँ पे राइट करो, 3 यहाँ राइट करिए, 5769, एक ही बार आपने मल्टीप्लाई किया, एज इट इज यहाँ पे लिख दे रहे हैं। तो यहाँ पे 3 प्लस करके ये सब्ट्रैक्ट करिए, 0 0 0 0, this is your required answer. तो आंसर क्या आ रहा है बच्चों, 963। क्लियर है? यस, डबल क्लियर है। नेक्स्ट, सिंपली प्रॉपर फ्रैक्शन, ये इम्प्रॉपर फ्रैक्शन लिखा हुआ है, इसको प्रॉपर फ्रैक्शन में लिखेंगे तो आप लिखेंगे 1156 into 1 plus 869 upon 1156। और सिंप्लीफाई करेंगे तो आ जाएगा, इसको ऐड कर लीजिए, मल्टीप्लाई करिए, 1156 प्लस 869 अपॉन 1156। Now nine six fifteen, twenty twenty five square root of 1156। तो आपको सेपरेटली दोनों को लॉन्ग डिवीजन मेथड से स्क्वायर रूट फाइंड करना है। क्लियर है? तो 20 25 का स्क्वायर रूट फाइंड करेंगे, दो पेयर बनेंगे, फोर फोर ज़ा sixteen, this four, four two five, because ये लास्ट नंबर आपका है तो आपको मालूम है ये 5 से जाएगा, because 5 के स्क्वायर में ही 25 आता है। तो 4 2 5, मैंने वही किया है, 85 को 5 से मल्टीप्लाई करके यहाँ लिख दिया है। क्लियर? एक्स्ट्रा कुछ नहीं किया है, तो ये 5 आ रहा है। देयरफॉर 45 न्यूमरेटर हो गया अपॉन 1156 का स्क्वायर रूट, फिर पेयरिंग करिए। अब 11 किसके नियर अबाउट आता है, 9 के, तो 3 थ्री ज़ा 9, 3 यहाँ पे write down, plus 6 minus two fifty six. Now last में 6 है तो 6 के स्क्वायर से 36 मिलता है एंड 4 स्क्वायर से 16 मिलता है। दो जगह आपको लास्ट में 6 मिल रहा है, तो आप पहले लिखिए 6 की ऐसी टेबल पढ़िए कि 25 आ जाए, तो 6 फोर ज़ा 25, 6 फोर ज़ा, देयरफॉर मैं इसके आगे 4 लिखूँगा और इससे मल्टीप्लाई चेक कर लेता हूँ। 4 फोर ज़ा 16, 4 सिक्स ज़ा 24, 25। वाओ इजी, this one बहुत फास्ट लिखूँगा मैं, 256, या, या अरे बहुत फास्ट, जीरो जीरो जीरो, तो आंसर आया 34। तो आप लिख दोगे यहाँ पे थर्टी फोर, तो आपका आंसर आ रहा है forty five upon thirty four. Mixed form में चेंज कर लो, one right eleven upon thirty four. This is your required answer. Good students. Question number देखिए नाइन टू वन सिक्स का आपको पेयरिंग बनाना है, Square Root निकालना है, इसलिए मैं Square Root इसे बहुत स्पीडली निकालूँगा, आप कई बार निकाल चुके हैं पीछे से। क्लियर है? इलेवन वन सिक्स एटीन किससे टेबल आएगा, लास्ट में सिक्स है तो सिक्स से चेक कर लेता हूँ। One eight six into six, six six ज़ा थर्टी सिक्स, सिक्स एट ज़ा यस इलेवन सिक्सटीन, तो सिक्स राइट डाउन here, ये zero zero and zero and zero, तो आंसर आ गया अंडर रूट में nine two one six is equal to ninety six. But अगर मैं डेसिमल लगा देता हूं तो क्या करूंगा, कुछ नहीं। आपने देखिए पेयरिंग जब किया है तो सिंगल पहली डिजिट एंड सेकंड डिजिट, तो इनके दो पेयर के नंबर के बीच में आपको डेसिमल लगाना है। देयरफॉर 92.16 है सिंगल पेयर सिंगल पेयर। तब जब इसकी वैल्यू आप करोगे तो आप लिखोगे दिस वन 96, बट एक पेयर के बाद डेसिमल लग जाएगा, तो 9.6 प्लस 9.216 ऐड कर दीजिए इसको, 6 1 8 एंड 18.86। क्लियर है? सपोज करिए मुझे इसका Square Root निकालना है, चेक करता हूं 21 16 का चेक करता हूं, ठीक है, इस क्वेश्चन का पार्ट है, मैंने पेयरिंग किया है। Now this one four four जा sixteen, five one six four eight, four four जा एट सिक्स जा फोर्टी एट, तो सिक्स सिक्स फाइव वन सिक्स कैसे किया होगा बच्चों, एट्टी सिक्स को सिक्स से इंटू किया होगा, तो मेरा आंसर आ गया thirty six, three eight six जा forty eight, five hundred sixteen, zero zero zero, तो मेरा रिक्वायर्ड आंसर आ गया फोर्टी सिक्स। तो ये मैं आपको क्यों समझा रहा हूं कि डेसिमल पार्ट में क्या रोल होता है, दो तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो, एक लेंदी प्रोसेस है, एक ओरल प्रोसेस है। लेंदी प्रोसेस क्या कहता है कि कभी भी आपको 0.2116 का Square Root फाइंड करना है तो आपको मालूम है डेसिमल के जस्ट नीचे आप वन ड्रॉ करो और लास्ट में उतने जीरो लगा दो। डेसिमल के बाद फोर प्लेसेस है तो फोर जीरो आ गया, यानी आपको रिमूव कर देना है डेसिमल तो two one one six upon ten thousand. अब आपने डेसिमल रिमूव कर दिया, यानी जिससे आपको डर लगता था डेसिमल से वो है ही नहीं क्वेश्चन में, तो जाहिर सी बात है 2116 का Square Root मैं निकाल चुका हूं, तो 46 लिखूंगा। और आपको मालूम है 10,000 का निकालना बहुत आसान है, लर्न कर लीजिए। अगर फोर जीरो है तो दो जीरो बना देना, तीन जीरो का Square Root नहीं निकलता है, फोर का निकलेगा। Even number of zeros theorem हम पढ़ चुके हैं।
इवन नंबर ऑफ जीरोस का Square Root निकलता है। 100 आ गया, आप डिवाइड कर दो तो आंसर क्या आ जाएगा, 0.46। This is your systematic way, बहुत सिंपल तरीका है, बट हम इससे भी इजी तरीका आपको बताते हैं। आप क्या करिए, अपॉन 100 मत लिखिए, आप डेसिमल, सारे डेसिमल रिमूव कर दीजिए। सपोज करिए आपने डेसिमल नहीं लिखा हुआ या डेसिमल है ही नहीं आपके क्वेश्चन में, तो 2116 का Square Root 46 आएगा, क्लियर, यानी दो डिजिट आ रहे हैं। अब मुझे बताइए, जब आप पेयर बनाने जा रहे थे, अगर आप पेयर बनाते इसका 0.2116 का, तो जीरो, डेसिमल के राइट साइड में कितनी डिजिट आती, दो डिजिट ना, यानी डेसिमल के राइट साइड में दो डिजिट आनी चाहिए थी, तो आपका आंसर हो जाता 0.46 और यहाँ पे जीरो आ जाता। अब सपोज करो ये ऐसा होता, आप पेयर बनाएँगे तो तब भी इसका Square Root क्या आएगा, 46 आएगा, बट डेसिमल के राइट साइड में केवल एक पेयर है तो एक डिजिट रह जाएगी। क्लियर है? सपोज करो आपको इसका Square Root निकालना है 1764, तो आप सिर्फ 1764 का Square Root फाइंड करिए पेयरिंग से, फोर फोर जा sixteen, yes, one six four, pair copy कर लिया, यहाँ पे 8 आ रहा है, 4 है तो 2 से कर लो, टू टू जा फोर और 2 यहाँ पे करो, 82 को 2 से मल्टीप्लाई कर दूँगा, four sixteen, one sixty four, zero zero zero, clear, 42 आ रहा है। बट आपने, मैं फिर फोकस कर रहा हूँ, आपने 1764 का Square Root तो 72 निकाला है, बट आपको डेसिमल पार्ट का निकालना है। तो जब डेसिमल का निकालना है तो डेसिमल के बाद दो पेयर हो रहे हैं, यानी दो डिजिट आ रही हैं, तो यहाँ पे भी डेसिमल के बाद ही दोनों डिजिट आएँगी, पहले एक भी डिजिट नहीं है, जीरो था तो एज इट इज जीरो लिख दिया। तो इसका आंसर आपका फर्स्ट का Square Root एग्जाम में पूरा शो कराइएगा। This is called 0.46 plus 0.742 है, ठीक है, 0.42 अपॉन 0.46 माइनस 0.42, सब्ट्रैक्ट कर लो, ऊपर एट, एट आ जाएगा पॉइंट का, अपॉन 0.04, रिमूव कर दो पॉइंट, 4 से कट कर देंगे, एट्टी अपॉन फोर कट कर दो, फोर टू जा टू जा, तो आंसर आपका आ रहा है 22। क्लियर है? This is your required answer. बहुत अच्छे से समझ लीजिए, बहुत टफ नहीं है ये, आपको समझ में आना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटीन्थ मैंने सॉल्व किया है, आपसे पूछ रहे थे, क्वेश्चन कह रहा है point sixteen, this one, this one और दिस में कौन सा स्मॉलेस्ट है, लीस्ट है। तो पॉइंट सिक्सटीन तो इक्वल ही रहेगा पॉइंट सिक्सटीन के, तो मैंने पॉइंट सिक्सटीन लिखा था पहले, ठीक है। इसका जब मैं Square Root निकालने गया तो वो प्रोसेस मैंने अप्लाई किया और मेरा आया पॉइंट फोर, वो मैंने लिख दिया पॉइंट फोर। पॉइंट सिक्सटीन को स्क्वायर करने के लिए मैंने मल्टीप्लाई किया, डेसिमल के बाद टोटल प्लेसेस आएँगी फोर, तो वन टू थ्री ही अवेलेबल थी, तो एक जीरो मैंने इंक्रीज कर दिया है। क्लियर है? अगर मैं पॉइंट सिक्सटीन को इंटू करूँगा पॉइंट सिक्सटीन से तो वो टू फिफ्टी सिक्स देगा, बट हमें फोर प्लेसेस के डेसिमल के राइट में फोर प्लेसेस चाहिए, तो ये एक जीरो मैंने इधर इंक्रीज करके फोर प्लेसेस बना दिए। क्लियर है? और इसको तो एज it is लिख दिया। अब यहाँ पे एक प्रॉब्लम आ रही है कि सर यहाँ पे पॉइंट सिक्सटीन लिखा था, यहाँ पॉइंट फोर था, तो आप क्या करोगे, डेसिमल के बाद सबको इक्वलाइज कर दो, मतलब डेसिमल के बाद ऑल प्लेसेस सब में इक्वल डिजिट्स होनी चाहिए। तो वन टू थ्री फोर, यहाँ फोर है, पॉइंट जीरो वन सिक्स है, एक जीरो अपनी तरफ से इंक्रीज करो, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, अब कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो लीस्ट क्या हुआ आपका, this one, therefore is least number. Clear? Next देख लीजिए fifty nine point two nine, five point two nine, मैंने दोनों का Square Root आपको सिखा दिया है, आप चेक कर लीजिएगा, बहुत इजी है, वैल्यू रख देंगे, आपका आंसर this one आ जाएगा। इसको प्लीज नोट डाउन कर लीजिए, अपने आप सेल्फ करिए और फिर चेक कर लीजिए। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एटीन मैंने सॉल्व किया है आपके लिए, बीच के क्वेश्चंस में बाद में करा दूँगा, बट इसको थोड़ा समझ लीजिए। What should be subtracted from six two four nine to get perfect square? Six two four nine, अगर आपने ये क्वेश्चन कर लिया तो जो बीच के क्वेश्चन स्किप्स हुए हैं वो इजीली आप सॉल्व कर लेंगे। फिर भी अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो please mention the question number, I solve it in the next video where we solve the problem sums. Since we need subtracted और add to complete perfect square, अगर किसी क्वेश्चन में आपको ये कहते हैं कि परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए मैं कौन सा नंबर ऐड या सब्ट्रैक्ट करूँ, तो मेरे लिए रिक्वायरमेंट होती है सिर्फ लॉन्ग डिवीजन मेथड की। रिपीट, क्वेश्चन में अगर आपसे कह रहा है कि आप मैं कौन सी डिजिट ऐड कर दूँ कि वो परफेक्ट स्क्वायर बन जाए, फॉर एग्जाम्पल मेरे पास ट्वेंटी थ्री एक नंबर है, मुझे उसे परफेक्ट स्क्वायर बनाना है, तो मैं उसमें क्या ऐड करूँगा? यस, करेक्ट, करेक्ट विपुल, टू ऐड करोगे, तो जब टू ऐड कर दोगे तो ट्वेंटी फाइव बन जाएगा, ट्वेंटी फाइव एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। तो वैसे ही इसमें जब लार्ज नंबर आ जाता है, जो हमें इसका स्क्वायर नहीं लर्न है, हम वर्किंग करेंगे उसके लिए, तो हम क्या करते हैं, लॉन्ग डिवीजन मेथड यूज करते हैं। सिमिलरली अगर क्वेश्चन कहता है what should be multiplied और डिवाइड, या तो मैं मल्टीप्लाई करूँ या डिवाइड करूँ, तो उसके लिए मेरे पास प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड होता है। तो क्वेश्चन में ये मेंशन नहीं होगा कि प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड करना है या लॉन्ग डिवीजन मेथड करना है।
तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम अपने आप से जज करेंगे। अगर मल्टीप्लाई और डिवाइड नंबर पूछ रहा होगा कि which number should be multiplied और divided to make it perfect square, we use prime factorization method. ठीक, और उसके लिए आप मेरी फर्स्ट एक्सरसाइज चेक कर लीजिएगा। और अगर वो आपसे कहता है कि प्लीज सब which number we subtracted, हम किससे सब्ट्रैक्ट करें, तो उसके लिए मेरे पास बहुत सिंपल है, long division method. What number should be added, उसके लिए भी हमारे पास परफेक्ट Square है, लॉन्ग डिवीजन मेथड का परफेक्ट Square मेथड है। अगर सपोज करो मुझे निकालना है कि 37 में कौन सा नंबर सब्ट्रैक्ट करूँ कि वो 37 अपने आप एक परफेक्ट Square नंबर में कन्वर्ट हो जाए, तो आप क्या करोगे, सिंपली 1 सब्ट्रैक्ट कर दोगे। क्लियरली? तो सिंस वी नीड, आप रीड आउट कर लीजिए। सेम प्रोसेस से मैंने इसको भी प्रॉफिट निकाला है, बट यहाँ पे ये राउंड ऑफ मैंने एक स्टूडेंट की वजह से इजिली इसको समझाने के लिए 8 से किया है, बट आप इसको मत सॉल्व करिएगा क्योंकि यहाँ पे 165 180 से ग्रेटर आ रहा है 48 से, तो ये मेथड है। आप Square लर्न कर लीजिए, क्लियर है, Square लर्न कर लीजिए। तो जिस प्रोसेस से मैंने आपको बताया है उस प्रोसेस से इजिली आप सॉल्व कर लेंगे। We need to subtract 8 because 8 remainder बच रहा है, तो अगर इस नंबर से मैं 8 सब्ट्रैक्ट कर दूँगा तो मेरा आंसर आ जाएगा दिस। बाकी नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्दी अपलोड करने वाला हूं जिसमें आपकी प्रॉब्लम सब सॉल्व हो जाएँगी एंड लास्ट एक्सरसाइज भी सॉल्व हो जाएगी। थैंक यू। प्लीज लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए एंड शेयर करिए। Clear? Like, share and subscribe करना मत भूलिए। Thank you. Thank you for my YouTube channel. आपने स्टडी किया, पेशेंस दिया, आपने पूरा वीडियो देखा, इसके लिए thank you and please like, share and subscribe.